आज के पहले काले चने की सब्जी आपने बहुत बार बनाया होगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोलती हूँ कि इस प्रोसेस से आपने नहीं बनाया होगा जो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। मेरे प्रोसेस से एक बार काले चने की सब्जी बना के देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा, आप उंगलियां चाटने पे मजबूर हो जाओगे। तो बहुत सारे इसमें मैंने ऐसे ऐसे टिप्स दिए हैं कि आप सोच भी नहीं सकते होगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। लास्ट में मैंने फूड लाइब्रेरी में एक बहुत ही रोचक जानकारी दी है। Welcome to Rashmi food stuff. अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल पे जाके ऑल को प्रेस कर दीजिए ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। काले चने की सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे लिया है मैंने कुकर। कुकर में अभी मैं यहाँ पे एक कप चना मैंने रात में भिगोया था, उसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और भिगोए हुए चने को इस कुकर में डाल देंगे। अच्छी तरह से इस तरह से फैला दीजिए। फैला लेने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ दो टमाटर, मीडियम साइज के हैं, उसको मैंने इस तरह से देखिए क्रॉस करके काट लिया है। अब यहाँ पे एक बड़े साइज का मैंने प्याज लिया है, प्याज को भी बड़े साइज में ही काटना है। दो हरी मिर्ची को मैंने इस तरह से स्लिट कर दिया है। अब यहाँ पे चार कलियाँ मैं लहसुन के ले रही हूँ, छिलका हटा के लहसुन को इस तरह से डाल दीजिए। अब इसमें जाएगा एक बड़े साइज का आलू, और आलू बड़ा साइज हो और उसके जो कट लगाएंगे वो भी बड़े साइज का होना चाहिए। इतने चीज़ डालने के बाद इसमें आधा कप मैं यहाँ पे पानी ऐड कर रही हूँ। आधा से पौन कप आप पानी ऐड कर दीजिए, ज़्यादा आपको पानी नहीं लेना है। तो आधा कप मैंने इसमें पानी डाला है। अब गैस को ऑन कर देंगे और कुकर का ढक्कन लगा के इसको बीस से पच्चीस मिनट का सीटी लगा देते हैं। बीस से पच्चीस मिनट विसल लगा लेने के बाद मैंने गैस बंद कर दिया था और यहाँ पे देखिए ढक्कन हटा के अब दिखा रही हूँ तो ये अच्छी तरह से पक गया है। चना भी ऑलमोस्ट पक गया है, ज़्यादा हमें गलाना नहीं है। इस तरह से देखिए उंगली से दबा के आप देख लीजिए, आराम से दब जा रहा है। बहुत ज़्यादा पकाना भी नहीं है, नहीं तो ये एकदम चूड़ा हो जाएगा। आलू भी अच्छी तरह से हो गया, प्याज भी हो गया। अब यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप बता रही हूँ, थोड़े से चने और आलू को हम एक कटोरी में निकाल लेंगे, क्योंकि ये रेसिपी में बहुत सारे ऐसे टिप हैं जिससे कि ये रेसिपी को बहुत ख़ास बना रहा है, आपके रेसिपी से डिफरेंट बना रहा है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसे अलग कर रही हूँ, काम इसका बाद में पड़ेगा और क्या काम पड़ेगा ये बाद में बताऊँगी, तो रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो अभी क्या है, इसको अलग रख लेते हैं और चम्मच की सहायता से इसे थोड़ा सा हम इस तरह से टमाटर को मैश कर लेते हैं। ज़्यादा हमें घुटाना भी नहीं है, हल्का हल्का इस तरह से मैश कर लीजिए। आलू को थोड़ा सा इस तरह से दबा लेंगे। जब आप आलू और टमाटर को दबाएं तो इस तरह से देखिए टमाटर के छिलके आ जाएंगे, तो आप छिलका को आराम से हटा लीजिए।
एक से दो मिनट इस तरह से दबा के इसे थोड़ा सा मैश कर लेते हैं और इसे कर देते हैं साइड और चलते हैं इसका मसाला बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल को धुआं होने तक वेट किया है और गरम किया है। अब इसमें आधा चम्मच हींग डाल रही हूँ और थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला, दो लाल मिर्ची और एक चम्मच अब इसमें जाएगा जीरा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप दे रही हूँ, यहाँ पे मैं आधा चम्मच इसमें ऐड कर रही हूँ कलौंजी। इससे जो है इस सब्जी का टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। और एक बड़ा चम्मच यहाँ पे कुटा हुआ सौंफ, ये दो चीज़ इसमें ऐड करिए। उसके बाद देखिए कि इस सब्जी का आपका टेस्ट कई गुना बढ़ जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, इसे एक मिनट चलाएंगे। अब इसमें हम लहसुन और हरी मिर्ची अदरक का पेस्ट ऐड कर रही हूँ इसमें। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। तो इसको एक से दो मिनट हम अच्छी तरह से भूनते हैं ताकि लहसुन और अदरक हरी मिर्ची का कच्चापन निकल जाए। जैसे ही अदरक का कच्चापन निकल जाए, लहसुन अदरक का, इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालने के बाद एक से दो सेकंड के लिए इसे चला लेते हैं। अब इसमें हम एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच लाल मिर्च डाल के भूनेंगे। थोड़ा सा आप इसमें अगर जलने लगे तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। एक से दो मिनट चला लेने के बाद इसमें हम प्याज का पेस्ट डालेंगे एक बड़ा चम्मच और डाल के इसे अच्छी तरह से भूनिए। तब तक भूनिए जब तक इसे ऑयल रिलीज़ ना होने लग जाए। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि मसाला हमारा जले नहीं, और अच्छी तरह इसे भूनते हैं। जब हमें लगे कि ऑयल रिलीज़ हो गया तब इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल के इसे अच्छी तरह से पहले चला लेते हैं। एक से दो मिनट चला लेने के बाद इसमें एक बड़ा चम्मच मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे chana masala. आसानी से बाज़ार में मिल जाता, आप कोई सा ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें एक कटोरी मैं छोटी कटोरी से दही डाल रही हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है जो इस सब्जी के ग्रेवी को बहुत ही टेस्टी बनाता है, तो इसको स्किप नहीं करिए। दही डालने के बाद इसे अच्छी तरह से लो टू मीडियम फ्लेम पे चलाइए और अच्छी तरह से इसे भूंजिए ताकि इससे ऑयल रिलीज़ हो जाए। जब ऑयल रिलीज हो जाए तब उस स्टेज पे मैं यहाँ पे एक छोटे टमाटर का प्यूरी डाल रही हूँ और प्यूरी डालने के बाद अच्छी तरह से इसे भूनिए। अब इसमें हमने नमक ऐड नहीं किया है तो यहाँ पे मैं नमक ऐड कर रही हूँ सब्जी के हिसाब से। नमक डालने के बाद इसे देखिए थोड़ी देर हमने फ्राई किया है। अब इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे और तब तक फ्राई करिए जब तक कि ऑयल थोड़ा सेपरेट ना हो जाए। एक से दो मिनट चला लेने के बाद जो हमने चने उबाले थे आलू के साथ वो इसमें डाल देंगे। अब हाई टू मीडियम फ्लेम पे इसे चलाते हैं। देखिए मैंने इसमें अभी पानी ऐड नहीं किया है, जो हमारे चने में पानी थे उसके साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है और दो से तीन मिनट इसे पकाते हैं।
दो से तीन मिनट चला लेने के बाद इस चने का अब इम्पॉर्टेंट टिप्स, जो मैंने शुरू में चना और आलू को थोड़ा सा कटोरी में सेपरेट किया था उसे मिक्सर में डाल के पीस लेते हैं और वही ग्रेवी को इसमें हम ऐड कर देते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप है इस रेसिपी की। इससे क्या होगा, ग्रेवी में एक बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और ग्रेवी हमारा बहुत थिक हो जाता है। तो अब सभी चीज़ तो मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको हाई टू मीडियम फ्लेम पे इसे ढक के दो से तीन मिनट अच्छी तरह पकाते हैं ताकि सभी चीज़ों में मसाला अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए। थोड़ी देर पका लेने के बाद ये देखिए ढक्कन हटा के दिखा रही हूँ, ग्रेवी थिक है, बहुत पतला नहीं रखना है और बहुत अच्छा कलर आया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है सब्जी से। तो अब इस स्टेज पे क्या करेंगे, इसमें दो लच्छे मैं यहाँ पे अदरक के और टमाटर के इस तरह से पीसेस कर लूँगी और इसके ऊपर डाल दूँगी। थोड़ी देर के बाद फिर इसमें हम डालेंगे तेल और घी को मैंने गरम कर लिया, उसमें मैंने थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है। ऊपर से इसे हम इस तरह से ग्रेवी पे डाल देंगे। इससे क्या होता है, कलर बहुत अच्छा आता है। धनिया पत्ता से थोड़ा गार्निश कर लीजिए। तो ये लीजिए हमारे काले चने की सब्जी बन के तैयार है, है ना। बहुत अलग और यूनिक रेसिपी। आपने इसके पहले अगर नहीं ट्राई किया है इस तरह की रेसिपी तो ज़रूर ट्राई करिए और ट्राई करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आपको अगर ये मेरी यूनिक वाली काले चने की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस कर दीजिए। अपने फैमिली मेम्बर में ज़्यादा से ज़्यादा मेरी इस रेसिपी को शेयर करिए। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मिलते हैं फिर इसी तरह नई नई रेसिपी के साथ। Thank you friend.